Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, जनवरी के महीने में कौन कौन से प्लांट की हमें कटिंग लगानी चाहिए जो कि बहुत अच्छे से ग्रो हो जाए और कैसी मिट्टी में आपको लगानी चाहिए, किस तरीके से केयर करनी चाहिए ताकि कटिंग हमारी ख़राब ना हो। तो इस video में कुछ ऐसे ही प्लांट्स के नेम भी आपको बताने वाली हूँ और केयर भी, इसलिए फ्रेंड्स Video ko aap pura ज़रूर देखिए और Video पसंद आए तो please like share and channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। तो सबसे पहले तो देखिए हमारा प्लांट है इंग्लिश आई वी वाई। इस प्लांट को बोलते हैं इंग्लिश आई वी वाई। बहुत ही सुंदर सा प्लांट होता है, इसकी पत्तियां बहुत खूबसूरत लगती हैं देखने में, ऐसा लगता है जैसे आर्टिफिशियल प्लांट हो। तो अगर आप इसकी कटिंग लगाना चाह रहे हैं तो इस तरीके की एक इसकी कटिंग ले लीजिए और ऐसी मिट्टी इसके लिए चाहिए होगी जिसमें थोड़ा रेत हो, क्योंकि इस प्लांट में ज़्यादा पानी नहीं चाहिए होता है। इसकी मिट्टी हल्की सूखी रहे तब ये प्लांट ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ करता है। तो इस प्लांट की भी अभी आप कटिंग लगा सकते हो। ये ज़्यादातर से नर्सरी में हमें सर्दियों में ही प्लांट मिलता है। वो हैंगिंग बास्केट में भी आप इसे लगा सकते हो, बस ध्यान रखना है कटिंग लगाते टाइम ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो इस प्लांट के बाद है हमारा नेक्स्ट है क्रेसुला का प्लांट। तो क्रेसुला की सर्कुलेंट की ही एक ये वैरायटी है, क्रेसुला भी बोलते हैं। तो इस प्लांट में भी पानी नहीं डलता है, इसकी भी मिट्टी थोड़ी वेल ड्रेन ही रखनी होती है, जिसमें आपको वन पार्ट रेत लेना है, वन पार्ट खाद लेनी है, वन पार्ट मिट्टी लेनी है। कटिंग लेनी है तो इस तरीके की आप एक कटिंग लेकर उस मिट्टी में लगा दोगे तो बहुत अच्छे से अभी इसकी कटिंग तैयार हो जाएगी। ये सर्कुलेंट फैमिली से है तो इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। आपको तब लगे वन वीक में या फिर दस दिन में, जितना भी बिल्कुल मिट्टी बहुत ज़्यादा सूख चुकी है आपको इसमें तभी पानी डालना है। रोज़ रोज़ इस प्लांट में पानी नहीं डालना होता है। इसके बाद फ्रेंड्स ये भी क्रेसुला का ही प्लांट है, क्रेसुला की ही एक वैरायटी है जो कि देखने में बहुत खूबसूरत भी लगती हैं। इसकी पत्तियाँ इसकी पत्तियाँ बहुत मोटी-मोटी होती हैं, गूदे वाली। इन इनकी जो क्रेसुला की ये वैरायटी है ये ऐसी है कि अगर इनकी पत्तियों को भी आप मिट्टी में लगा दोगे तो इनकी पत्तियों के पास से भी न्यू न्यू प्लांट निकल न्यू प्लांट निकलना मतलब स्टार्ट हो जाते हैं। तो हमारे प्लांट की देखिए मिट्टी आप कितनी सूखी हुई है, तो इनमें ज़्यादा पानी नहीं डलता है, तब ये ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ करते हैं। तो इनकी भी हम एक देखिए इस तरीके से यहाँ से कटिंग लेंगे और मिट्टी में लगा देंगे तो इसकी कटिंग बहुत आसानी से तैयार हो जाती है। सो फ्रेंड्स इसके बाद देखिए नेक्स्ट प्लांट है हमारा बोस्टन फर्न। तो बोस्टन फर्न जो होते हैं, इन्हें अपने आसपास ठंडी जगह पसंद होती है। तो जिस, जब ज़्यादा गर्मी जब होती है तो इनकी पत्तियाँ सूखने लग जाती हैं, लेकिन इस टाइम पर ये बहुत अच्छे से सरवाइव करते हैं और ग्रोथ भी इनकी बहुत अच्छी होती है। तो बोस्टन फर्न का क्या होता है कि इनके पास से छोटे-छोटे प्लांट निकलते रहते हैं, बेबी प्लांट बोल सकते हैं। तो अगर वही बेबी प्लांट निकाल कर हम अपने न्यू न्यू प्लांट बनाने का सोच रहे हैं तो इसके पास से देखिए यहाँ से प्लांट निकालना है आपको धीरे से और मिट्टी में लगा देना है। तो बहुत इजी इसको भी आप कटिंग से ही तैयार कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए हमने ये बोस्टन फर्न की ही एक कटिंग लगाई हुई है जो कि बहुत अच्छे से अभी ग्रोथ कर रही है। तो बोस्टन फर्न की भी आप अभी कटिंग लगा सकते हो, बहुत अच्छे से सरवाइव करता है। हैंगिंग बास्केट के लिए भी ये प्लांट बहुत सुंदर होता है, फैलता है चारों साइड से। इसके बाद देखिए फूलों वाले प्लांट में बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले वर्बिना का प्लांट है। तो वर्बिना का प्लांट एक ऐसा होता है जो कि फूल इसके छोटे-छोटे होते हैं लेकिन बहुत सुंदर लगते हैं और काफ़ी हार्डी सा भी ये प्लांट होता है, कम केयर में चलने वाला। तो इसकी भी आप जितना मर्जी कटिंग लगा सकते हो, कटिंग से बहुत इजी तैयार होता है और इसके फूलों के कलर भी आपको कई सारे मिल जाते हैं। तो हमारे यहाँ देखिए दो से तीन दिन हो गए लगातार बरसात हो रही है, उस वजह से थोड़ा ये प्लांट हमारे ऐसे हो गए हैं बरसात की वजह से। तो इस क्योंकि इनमें भी बहुत ज़्यादा पानी नहीं डलता है, थोड़ा कम ही पानी, मिट्टी ड्राई रहती है तभी इन पर ज़्यादा अच्छे से फूल खिलते हैं। पूरा दिन की धूप में आप इन प्लांट को रख सकते हैं, फूलों वाले प्लांट को, तब ये ज़्यादा अच्छे से फूल करते हैं। इनका वर्बिना का क्या होता है कि इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हो और ऐसे वाले पोट में भी लगा सकते हो और इसके बीजों से भी ये तैयार हो जाता है। तो नेक्स्ट प्लांट है हमारा देखिए कैलेंडुला। कैलेंडुला भी इतना सुंदर प्लांट है और इसके फूल भी बहुत प्यारे लगते हैं और काफ़ी बड़े साइज़ के होते हैं। तो कैलेंडुला के कलर भी आपको कई सारे मिल जाते हैं और इसी के फूलों के सूखने के बाद इसमें बीज बनना स्टार्ट हो जाता है। तो हमें इसका फूल टाइम टू टाइम कट करते रहना चाहिए ताकि इस पर न्यू कलियां बनती रहें और फूल निकलते रहें। तो एक ही प्लांट पर बहुत सारे फूल कैलेंडुला के खिलते हैं तो बहुत सुंदर लगता है। तो देखिए इस तरीके से आपको लगे कि पुराना फूल सूख चक सूख चुका है तो वहीं से उसे पिंच कर दीजिए। तो ये प्लांट देखिए इसके पास से भी इसके न्यू न्यू स्टेम निकलते हैं और इसे भी कटिंग से ग्रो करना बहुत इजी है और बीजों से भी ग्रो करना बहुत इजी है। नेक्स्ट प्लांट है हमारा क्लांचू। तो क्लांचू भी सर्कुलेंट फैमिली से ही बिलोंग करने वाला प्लांट है। इसमें पानी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है क्योंकि इसके स्टेम जो होते हैं थोड़े मतलब ऐसे होते हैं कि पहले से ही उनमें पानी रहता है और इसकी पत्तियों पर भी ज़्यादा पानी रुकता है अगर तो फंगस लग जाती है, तो इसमें भी आपको ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालना होता है। इनकी हाइब्रिड वैरायटी भी होती है और देसी वैरायटी भी होती है। तो ये प्लांट ऐसा है कि अगर इसकी एक पत्ती को भी आप रेत में लगा दोगे तो इसकी पत्ती के पास से भी न्यू न्यू प्लांट बनना स्टार्ट हो जाते हैं। इसे आप कटिंग से बहुत इजी तैयार कर सकते हो। इसके बाद देखिए नेक्स्ट एक सर्दियों का ही प्लांट है हमारा, जो कि बहुत ज़्यादा सभी को पसंद होता है, क्योंकि इसके एक तो फूलों के कलर बहुत ज़्यादा होते हैं और हम इसे प्लांट को अपने अकॉर्डिंग किसी भी शेप में कर सकते हैं। हैंगिंग बास्केट मान लीजिए, प्लास्टिक की बोतल में मान लीजिए, या किसी भी तरीके से डेकोरेट के लिए पिटोनिया एक ये ऐसा प्लांट है जो कि बहुत सुंदर लगता है। और इसके फूलों के कलर देखिए हमारे पास भी बहुत सारे हैं और सबसे अच्छी बात है कि ये कटिंग से प्लांट बहुत इजी तैयार होता है। पिटोनिया नर्सरी में ही इसकी आपको पंद्रह से या बीस रुपए की पौध मिल जाती है अगर आप लाना चाहते हैं तो। और पूरी सर्दियाँ बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और देखने में भी खूबसूरत लगता है। इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है हमारा इम्पेशियन। तो इम्पेशियन भी ऐसा प्लांट है जिसमें पानी बहुत कम चाहिए होता है। अगर इसमें भी पानी ज़्यादा डल गया तो इसके भी स्टेम गलना स्टार्ट हो जाते हैं। इसके कलर भी आपको दो कई सारे मिल जाते हैं। हमारे पास इसके दो कलर हैं, पिंक है और एक रेड कलर है। इसकी छोटी वैरायटी भी होती है जिन पर बहुत छोटे-छोटे से फ्लावर निकलते हैं। इम्पेशियन प्लांट महँगा मिलता है नर्सरी में, लेकिन देखने में बहुत खूबसूरत ये प्लांट होता है। तो ये बारिश की वजह से देखिए थोड़ा इस तरीके से इनकी पत्तियाँ हो चुकी हैं। इस प्लांट को आप दो से तीन घंटे की धूप मिले सिर्फ ऐसी ही जगह पर रख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा मैरीगोल्ड गेंदा, जिसके फूल बहुत ही प्यारे लगते हैं, छोटे भी होते हैं और मतलब बड़े साइज के भी होते हैं। ये प्लांट तो ऐसा है कि बीजों से भी तैयार हो जाता है और कटिंग से भी तैयार हो जाता है। इसके फूलों के कलर भी हमें कई सारे मिलते हैं और देखने में बहुत सुंदर भी लगता है। पूजा में भी इसके फूल बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो मैरीगोल्ड तो हर किसी के ही घर में मिल जाता है प्लांट। ज़्यादा केयर भी इसको नहीं चाहिए होती है, कम केयर में ये बहुत अच्छे से फ्लावर करने वाला प्लांट होता है। और हमें तो इसका ये वाला कलर बहुत पसंद है जो कि देखने में भी अच्छा लगता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा डायंथस का प्लांट। तो डायंथस भी देखिए ऐसा ही प्लांट है जो कि कटिंग से बहुत इजी तैयार हो जाता है। और इसका भी यही है कि फूल सूखने के बाद हमें इनकी कटिंग करते रहना चाहिए, फूलों को पिंच करते रहना चाहिए ताकि न्यू फूल में बीज ना बने और प्लांट पर ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ बनना स्टार्ट हों।
तो हमारा देखिए यहाँ पर इसके कलर हमें कई सारे मिल जाते हैं। मेरे पास भी इसके तीन से चार कलर हैं। एक ये वाला कलर भी डायंथस का है और ये वाला हमने अपने घर पर तैयार किया था बीजों से। इसे बीजों से और कटिंग से तैयार करना बहुत आसान होता है प्लांट को। तो इस तरीके से देखिए जो पुराने फूल हों उन्हें पिंच करते रहना चाहिए। इसके बाद देखिए एलोवेरा है। तो एलोवेरा भी ऐसा ही प्लांट है जो कि उसके पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं बहुत सारे और आप अभी भी इसकी कट, इस तरीके से कटिंग लगा सकते हो। हमने ये अभी लगाई थी कुछ दिन पहले। सो friends, इस video में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। तो बाय बाय।